ध्रुव जी के वंश में एक अंग नाम के राजा हुए हैं, जिनका भागवत जी में आख्यान आता है। उस अंग नाम के महाराज की जो पत्नी है उनका नाम है सुनीता। ये मृत्यु की पुत्री हैं। सुनीता माता का चिंतन अपने मातृकुल की ओर है, अर्थात अपने यहाँ महाराज अंग के साथ आने पर भी माता सुनीता में महाराज अंग के सानिध्य से भी महाराज अंग के संस्कार नहीं आए। मृत्यु की पुत्री होने के कारण वो उधर का चिंतन अधिक करती, इसलिए मातामह अर्थात अपने पिता के संसर्ग का प्रभाव अधिक होने के कारण इस सुनीता की के गोद से जो बालक उत्पन्न हुआ उसका नाम है बेन। और बेन में अपने नाना जी के गुण विशेष आ गए, बेन में अपने पितृकुल के गुण नहीं आए, अपनी मातृकुल के गुण आए। अर्थात नाना जी माने मृत्यु देव के जैसी हिंसा, उन्हीं के जैसा आक्रोश, उन्हीं के जैसी कुटिलता और कठोरता का दर्शन होता उस बालक में। निसर्गात एष मैत्रेय दुष्ट एव व्यजायत, स्वभाव से ही ये बालक अत्यंत दुष्टित था। एक दिन प्रजा के कुछ लोगों ने मिलकर के महाराज अंग से कहा, भगवान आप तो प्रजावत्सल हैं, आपके राज्य में तो प्रजा ऐसे निशंक रहती है जैसे माता के आंचल की छाया में बालक सुरक्षित अनुभव करता है, परंतु आपका पुत्र राजकुमार बेन बड़ा दुराचारी है। ये बाल्यकाल होने पर भी अपनी प्रजा को बहुत पीड़ा देता है, बहुत क्लेश देता है। भगवान आपके रहने तक तो ठीक है, परंतु आपके अनंतर तो बड़ा भारी क्लेश होगा। राजा अंग ने बहुत समझाया है अपने पुत्र बेन को, महारानी सुनीता के माध्यम से भी कुछ कहलवाया, परंतु ना तो सुनीता के चिंतन में परिवर्तन आया और ना ही बेन के जीवन में परिवर्तन आया। इसलिए एक रात्रि में महाराज अंग ने सोचा कि चलो अच्छा हुआ ये पाप कटा, पुत्र यदि सुपुत्र होता तो स्नेह के बंधन में बांध करके रखता, भगवान का भजन न हो पाता। महाराज अंग तो इस आसक्ति के बंधन को काट करके अर्धरात्रि में भवन से निकल कर बाहर गए और फिर लौट करके नहीं आए। सब ने मिल करके इस बेन को राजा बना दिया। जब बेन अभिषिक्त हुआ तो जैसे अभिषिक्त हुआ वैसे इसने घोषणा कर दी, आज के बाद मैं जब राजा बन रहा हूं तो मेरे राज्य में कोई ना तो यज्ञ करेगा और ना ही कोई दान देगा और ना ही कोई यजन करेगा, क्योंकि भोक्ता यज्ञस्य कस्त्वन्यो ह्यहं यज्ञपति प्रभु। मेरे अतिरिक्त संसार में कौन और परमात्मा है, कौन और कर्म फल का भोक्ता है। इसलिए कोई विष्णु के नाम पर, नारायण के नाम पर, हरि के नाम पर, शिव के नाम पर कोई यज्ञादिक नहीं होगा, देव पूजा नहीं होगी। जिस व्यक्ति को पूजन करने का भाव हो वो आए, मेरे चरणों में वंदन करे, मुझी को उपहार चढ़ाए, मुझी को माला पहनाए, मेरी पूजा करो। इस सृष्टि के विलक्षणतम इतिहास की यात्रा में ऐसा भी एक राजा हुआ जिसने कहा कि कोई देवता नहीं, कोई परमात्मा नहीं, कोई भगवान नहीं, कोई यज्ञानुष्ठान की आवश्यकता नहीं। ये राजा जो होता है ये अष्टलोक लोकपालों का अंश होता है, इसलिए इसी में समग्र लोकपालों का समावेश है, इसी में भगवत्ता है। ये प्रसन्न हो जाए तो ये आपको पुरस्कृत कर दे और अप्रसन्न हो जाए तो दंडित कर दे। मैं ही स्वर्ग देने वाला और मैं ही नरक दाता हूँ, मैं ही सभी कर्मों का फल दाता हूँ। इसलिए खबरदार कोई किसी ने दूसरे नाम पर लेकर यज्ञ किया, दान किया, धर्म किया, देव पूजा की, संकीर्तन किया। न यष्टव्यम न दातव्यम न होतव्यम कथंचन, भोक्ता यज्ञस्य कस्त्वन्यो ह्यहं यज्ञपतिः प्रभु। बड़े बड़े महात्माओं ने आकर के इस बेन को समझाया, अरे राजन ये अनर्थ ना करो, ये पाप मत करो, ये उचित नहीं है। तुम जो यज्ञों का विरोध करते हो, यज्ञों का निषेध करते हो, इससे धरा विह्वल हो जाएगी, व्याकुल हो जाएगी, इससे देवता रुष्ट हो जाएंगे। यज्ञ नहीं होगा तो वृष्टि न होगी, वृष्टि न होगी तो अन्न न होगा, अन्न न होगा तो इस प्रजा कैसे रहेगी। इसलिए यज्ञ करना तो परमावश्यक है। तुम्हारे पिता ने यज्ञ करके तुमको पाया, तुम्हारे पिता के पिता ने यज्ञ किया। इस संसार में कोई ऐसे राजा का चरित्र नहीं जिसने यज्ञ न किया हो। एक भी सनातन धर्मावलंबी ऐसा नहीं जिसने यज्ञ न किया हो। इसलिए दीर्घ सत्रेण देवेशम सर्वयज्ञेश्वरम हरिम पूजयिष्याम भद्रन्ते तस्यां सस्ते भविष्यति। हमको कृपया राजन तुम नहीं करते तो मत करो, पर हमको यज्ञ करने की सहमति चाहिए, क्योंकि यज्ञेन यज्ञ पुरुषो विष्णु संप्रीणितो नृषु संप्रीणितो नृप और अस्माभिर्भवत कामान सर्वानेव प्रदास्यति। आपके राज्य में हम जैसे महात्मा श्रद्धा पूर्वक लोक कल्याण की भावना से यज्ञ करेंगे, विधि पूर्वक यज्ञ करेंगे तो प्रजा के समग्र मंगल होंगे, उनकी कामनाएं पूर्ण होंगी। बेन ने कहा कि अरे किस जनार्दन की बात करते हो, किस ब्रह्मा की और इंद्र की बात करते हो, कौन ब्रह्मा, कौन विष्णु, कौन शंकर? अरे कौन ब्रह्मा कोयम हरि ही इति ख्यातो यो वो यज्ञेश्वरो मत, जिसको तुम यज्ञेश्वर कह रहे हो वो कौन ब्रह्मा, कौन नारायण? मेरे अतिरिक्त इस संसार में एते चान्ये चाहिए देवाः शापा अनुग्रह कारिणः और नृपस्यैते शरीरस्थाः सर्वदेवमयो नृपः। राजा में सब देवताओं का अंश रहता है, इसलिए सबसे बड़ा देवता मैं ही हूं। महाराज बहुत समझाने पर भी उस दुराचारी ने महात्माओं को डपट दिया कि मेरे सामने बड़े ज्ञानी बनते हो, तुम्हारी दशा तो ऐसी है कि जो पालन पोषण करने वाला पति है ना, कोई कुलटा स्त्री जैसे पालन पोषण करने वाले पति का परित्याग करके उपपति का चिंतन करे, किसी जार का सेवन करे, ऐसे ही रक्षण करता हूं मैं, पालन करता हूं मैं, रहते हो मेरे राज्य में, खाते हो मेरा और बात करते हो हरि की, विष्णु की, शिव की, ब्रह्मा की। स्त्री का जैसे परम धर्म है कि वो अपने पति के अनुरूप चले, वैसे ही प्रजा का परम धर्म है अपने राजा के अनुरूप चले, इसलिए मेरी आज्ञा का पालन करो। ऋषियों ने कहा महाराज हविषाम परिणामोयम यदेतद अखिलम जगत, यज्ञ के बिना ये जगत नहीं टिकेगा। आप जो यज्ञ का विरोध करते हो राजन, हमको लगता है आपको अपने जीवन से अब जी भर गया है, अब जीने का मन नहीं रहा क्या आपका? पराशर जी महाराज कहते हैं जैसे ही इतना कहने पर भी उस बेन ने यज्ञ करने की अनुज्ञा नहीं दी। मेरे राज्य में कोई यज्ञ नहीं हो सकता। यदा ददाति नानुज्ञाम प्रोक्तः प्रोक्तः पुनः पुनः। महात्मा अनेक अनेक वेदों के वचन लाते, अनेक अनेक पुराणों के वचन लाते और बार बार आग्रह करते, राजन देखो मान जाओ, यज्ञ करने दो, यज्ञ परमावश्यक है, ये दिव्य मुहूर्त है।
इससे तुम्हारी कीर्ति बढ़ेगी, इससे तुम्हारी प्रजा का मंगल होगा। परंतु बार बार जब प्रार्थना करने पर भी वो निषेध करता रहा तो क्रोध में भर करके महात्माओं ने कहा इसे मार दो दुष्ट को। हन्यताम हन्यताम पाप इत्युचुस्ते परस्परम। सब महात्माओं ने एक साथ एक ही स्वर में हुंकार भरी, इसको मार दो मार दो, हन्यताम हन्यताम। ये साक्षात भगवान की, यज्ञ पुरुष की, विष्णु की निंदा करता है, ये राजा बनने के योग्य नहीं है। इत्युक्त्वा मंत्रपूतैस्तैः कुशैर मुनिगणा नृपम और निजघ्नुर निहतम पूर्वम भगवन निंदा निंदनादिना। यद्यपि श्री पराशर जी महाराज कहते हैं ये मर तो तभी गया जब इसने यज्ञ का विरोध किया, जब इसने भगवान नारायण की निंदा की। जब व्यक्ति वेद पुराणों की निंदा करे, जब व्यक्ति भगवान की निंदा करे, जब व्यक्ति ब्राह्मण की निंदा करे, तो समझ लेना ये मर तो तभी गया। बस पूर्व जन्म के कुछ पुण्य शेष हैं जो जीवित लगता है, श्वास चलता है, इसलिए कह रहे हैं निजघ्नुर निहतम पूर्वम, मर तो पहले ही गया। कैसे मरा? बोले भगवान निंदनादिना, भगवान की निंदा करने के कारण इसका जीवन पूरा हो गया। पर अब अब ऋषियों ने, महर्षियों ने जल लिया, उसको मंत्र के द्वारा अभिमंत्रित किया और कुशा के द्वारा उसका संस्पर्श कराया और ऐसा कह करके जो हुंकार भर करके जल का प्रक्षेपण किया, उतने से उस बेन का प्राणांत हो गया। महाभारत में लिखा है, भागवत जी में भी उल्लेख है, कौरवों के लिए कचस्पर्शक्षतायुषः, माने कौरव जब अर्जुन के बाणों से युद्ध में मरे नहीं, तब नहीं मरे, मर तो वो पहले ही चुके। कब मर गए? बोले जिस दिन दुशासन ने, दुरात्मा दुशासन ने द्रौपदी के केशों का स्पर्श किया, द्रौपदी के केश पकड़ करके दासी कह करके सभा में घसीटता हुआ लाया, उसी दिन सारे के सारे कौरवों के मरण पत्र पर भगवान ने हस्ताक्षर कर दिए। कचस्पर्शक्षतायुष माने कचस्पर्शे नैव, माने द्रौपदी के केशों का स्पर्श करने मात्र से ही उनकी आयु नष्ट हो गई थी। वो पास हो गया बिल कि नहीं इनको मरना है, बस उसकी जो भौगोलिक घटना घटनी है, प्राकृतिक घटना घटनी है, उतना मात्र था। दूसरा उदाहरण बोले भगवान ने जैसे ही ये कहा कि देखो ये असौ भीष्मः असौ द्रोणः असौ कर्णः असौ दुर्योधनः, ये जो उंगली दिखा दिखा करके भगवान ने कहा, मानो अपनी उंगली मात्र से उन सब विपक्षियों की आयु का भगवान ने हरण तो पहले ही कर लिया गीता के उपदेश काल में। बस वो खड़े थे पुतले मात्र, निमित्त बनाना है अर्जुन को, निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन। तो अर्जुन ने जैसे ही बाण छुपाया, धड़ाम धर से गिर गए।
मारा तो भगवान ने है और श्रेय मिला है अर्जुन को, क्योंकि भगवान को श्रेय नहीं चाहिए और संसारी बिना श्रेय के जी नहीं सकता।